Welcome to our YouTube channel Everyday Life. Lesser known spices of India में आज हम फिर हाजिर हैं एक नई स्पाइस के साथ। आज की हमारी स्पाइस है केसर। ये जो आपके सामने है ये है केसर, जिसे zafran या फिर Saffron के नाम से भी जाना जाता है और इसका बोटेनिकल नाम है crocus sativus. और ये बिल्कुल भी अननोन स्पाइस नहीं है, ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर स्पाइस है। पर हमने इसे इस सेगमेंट में सिर्फ इसलिए रखा है क्योंकि जो इसका प्रोडक्शन होता है यानी कि इसका कल्टीवेशन होता है वो बहुत ही रिस्ट्रिक्टेड एरिया में होता है। ये दुनिया भर में भी बहुत लिमिटेड एरिया में ही उगती है, इसलिए हमने इसे lesser known spices of India में रखा है। ये देखिए, ये जो आपके सामने ये जो थ्रेड्स हैं ये केसर के थ्रेड्स हैं और ये इंडियन ब्रांड की केसर है और ये स्पेनिश ब्रांड की केसर है। आप इन दोनों थ्रेड्स में पाएंगे जो स्पेनिश ब्रांड की केसर है इसके थ्रेड्स थोड़े मोटे हैं और लंबे भी हैं और इसका कलर भी इसी तरह होता है, रेडिश येलोइश रेड कलर में, और इसका कलर हल्का, इससे थोड़ा हल्का भी हो सकता है और इससे थोड़ा डार्क भी हो सकता है, पर उससे इसकी वैरायटी में यदि वो केसर प्योर है तो वो एकदम सही है। और वो कैसे हम जांचेंगे इसकी इंफॉर्मेशन भी मैंने इस वीडियो में आगे शेयर की हुई है। और केसर काफ़ी एक्सपेंसिव है और कई बार इसका कंपैरिजन लोग गोल्ड से भी करते हैं। केसर का पर ग्राम प्राइस रुपीज़ थ्री हंड्रेड से लेकर रुपीज़ फिफ्टीन हंड्रेड तक हो सकता है। तो आप समझ सकते हैं कि ये कितनी एक्सपेंसिव और कितनी exotic spice है और इसको अपने भोजन में इस्तेमाल करना किसी भी इंसान के लिए गर्व की बात ही होती होगी। तो अब मैं आपसे शेयर करूंगी केसर इतना महंगा क्यों है। केसर को कल्टीवेट करने के लिए एक खास तरह के मौसम की ज़रूरत होती है जो बहुत लिमिटेड एरिया में होता है, यानी कि इसके लिए स्पेशल तापमान होना चाहिए, लैंड में पर्टिकुलर टाइप की सॉइल होनी चाहिए और उसमें पानी का ठहराव नहीं होना चाहिए। ये सब चीज़ें बहुत ही ज़्यादा एसेंशियल हैं केसर के छोटे-छोटे पौधों को ग्रो करने के लिए। और दूसरी बात कि केसर में बहुत ज़्यादा मैन पावर इन्वॉल्व है, मतलब इसका आज भी सारा काम हाथों से ही होता है। इस भी खेती का काम हाथों से होता है वो काफ़ी एक्सपेंसिव हो जाती है। और तीसरा जो कारण है, इसके जो छोटे-छोटे फ्लावर्स होते हैं उसके अंदर में जो स्टाइल और स्टिग्मा होते हैं वो सिर्फ तीन ही होते हैं और उनको ड्राई करके ही केसर के थ्रेड्स बनते हैं। तो आप समझ सकते होंगे कि सबसे पहले वो फूल ही इतना छोटा सा है और उसके अंदर से भी ये तीन धागे और ये तीन रेशे जिसको ड्राई किया जाता है, तो ये ही तीन वजह हैं जिसकी वजह से केसर मार्केट में बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव है। पर केसर एक बहुत ही ज़्यादा exotic spice है और इंडिया में सबसे ज़्यादा केसर कश्मीर में होता है और कश्मीर के बाद वर्ल्ड में केसर iran, स्पेन स्पेन का केसर काफ़ी अच्छा माना जाता है। ये जो दूसरी वैरायटी है, ये स्पेनिश केसर ही है। और तीसरा आजकल सुना है नेदरलैंड में भी इसको कल्टीवेट किया जाता है। पर दुनिया भर में केसर को सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट iran ही करता है। मार्केट में उसकी वैल्यू शायद 90 परसेंट से भी ज़्यादा है। केसर का टेस्ट बहुत ही यूनिक होता है। इसकी बहुत स्ट्रॉन्ग अरोमा नहीं होता, इसका इसका अरोमा बहुत माइल्ड होता है। जैसे हे होता है ना भूसा, अगर मैं सरल शब्दों में बोलूं तो ऐसा लगेगा जैसे कोई भूसे में एक हल्का flavour आ रहा है, जो थोड़ा थोड़ा शहद से मिलता जुलता है। ये इसका flavour और इसका अरोमा होता है। ये ऐसा flavour है जिसको अक्सर बहुत कम स्पाइसेस के साथ इस्तेमाल किया जाता है। आप कहेंगे इसको बिरयानी में इस्तेमाल करते हैं। जी हाँ, इसको बिरयानी में इस्तेमाल करते हैं और बिरयानी में अच्छे खासे मसाले डलते हैं। पर आप देखेंगे केसर जो उसमें इस्तेमाल होता है वो राइस पार्ट में होता है, जिसमें स्पाइसेस कम होते हैं। और दूसरा, इसको हर इंडियन स्वीट में, हलवे में, खीर में और छेने से बनी हर मिठाई में इसका इस्तेमाल किया जाता है। और इसको इस्तेमाल करने के लिए आपको इसको बहुत मात्रा में नहीं डालना पड़ता, बहुत थोड़े से, यानी कि ये 10-12 थ्रेड्स ही अगर आप चार लोगों के लिए खीर बना रहे हैं तो ये 10-12 थ्रेड ही बहुत काफ़ी है खीर में। और इनफैक्ट जो सबसे एक्सपेंसिव वैरायटी है स्पैनिश केसर की, उसमें कहा जाता है वन थ्रेड पर पर्सन ही इस्तेमाल करना है। तो आप अब जान गए हैं कि केसर इतना एक्सपेंसिव और इतना एग्जॉटिक क्यों है और दुनिया का एकमात्र स्पाइस ब्लेंड है जिसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। वो एक मोरक्कन स्पाइस ब्लेंड है जिसको रसल हनूत के नाम से जाना जाता है। केसर दुनिया भर में अपनी खुशबू के लिए, अपने माइल्ड अरोमा के लिए बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है, पर केसर में बहुत ज़्यादा मिलावट भी होती है। उसके लिए आपको अच्छे ब्रांड के ही केसर खरीदने हैं। अच्छे ब्रांड से ये मतलब नहीं है कि एक्सपेंसिव, जो थ्री हंड्रेड रुपीज़ वाला या थ्री फिफ्टी रुपीज़ वाला पर ग्राम मिल रहा है वो भी अच्छा केसर है। जैसे ये जो आपके सामने है ये अराउंड थ्री हंड्रेड और थ्री फिफ्टी रुपीज़ पर ग्राम वाला केसर है, पर ये भी ऑथेंटिक केसर है जितना कि ये वाला जो काफ़ी एक्सपेंसिव है। पर आप इसको पहचानेंगे कैसे कि कौन सा ऑथेंटिक है? पहली बात, जब भी आप केसर को केसर को टेस्ट करने का जो तरीका है वो बहुत ईजी है। आप केसर के थ्रेड्स को अपने मुंह में सलाइवा के साथ मिक्स कीजिए और आप जब उसे स्पिट करेंगे तो आप पाएंगे जो टिश्यू पेपर पे उसके बहुत जो येलो धब्बे हैं तो वो केसर ओरिजिनल है और आपके मुंह में उसका कोई टेस्ट भी नहीं होना चाहिए। तो ये है केसर को जांच करने का तरीका। ये देखिए, मैंने आपके लिए एक टिश्यू पेपर में टेस्ट करके रखा है। आप देख पा रहे होंगे कि इसका कलर कितना येलोइश आया है। यही है केसर का कलर। यदि ये कलर रेड आता तो इसका मतलब ये केसर बिल्कुल भी ऑथेंटिक नहीं है। यदि आपके मुंह में मीठे का flavour आए तो भी केसर ऑथेंटिक नहीं है, क्योंकि केसर का flavour मीठा नहीं होता है।
उसका बहुत ही माइल्ड flavour होता है और उसकी खुशबू भी बहुत माइल्ड होती है। आपको पता चलता है ये केसर है, लेकिन ऐसी इतनी खुशबू नहीं होती कि आपको 100 मीटर दूर पता चलेगा खुशबू है। जैसे कोई हम परफ्यूम लगाते हैं वैसी खुशबू नहीं आती। I hope केसर के ये थ्रेड्स आपकी Everyday Life में एक नया flavour और एक नया अरोमा ज़रूर लेके आएंगे। Thanks for watching and keep exploring everyday life.